माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। और अभी टाइम हो रहा है ग्यारह बजे हुए हैं, देखिए ग्यारह बजने में थोड़ी सी देर है और आज के ब्लॉग की शुरुआत हो रही है अभी से। तो मेरा काम हो चुका है, फ्री नहा धो के मैं फ्री हो चुकी हूँ। और आज दिन है संडे और आज मैंने किया है हेयर वॉश, क्योंकि कल ना, कल आंवले वाली एकादशी है तो फिर एकादशी को बाल नहीं धोते हैं इस वजह से। और अभी मैं जा रही हूँ कुछ खाने के लिए बनाने, मतलब कुछ खाया नहीं है, बस पूजा वूजा की है, कपड़े वपड़े धोए हैं। और देवू अभी नहाई नहीं है क्योंकि आज संडे है तो उसके बाल कटवाना है, तो इस वजह से मैंने उसको नहीं नहलाया है, तो उसको बाद में नहलाऊंगी। और देखिए इस, कुछ इस तरीके से इस साइकिल को पैक कर दिया है। और आप सभी को पता है कि ज़्यादातर है सामान मेरा कल, ज़्यादातर है क्या अभी तो मतलब जो जो दिखाया था आपको वो चला गया है कल। और अभी कुछ फिर भी बचा है, काफ़ी सारा सामान बचा है। और ये देखिए फर्श वगैरह ना एकदम से क्लीन है, पोछा वोछा लगा के। ऐसा नहीं है कि अब बस जाने वाली तो घर की क्लीनिंग मैं नहीं करूं या घर को गंदा छोड़ के जाऊं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए एकदम से मेरी स्लिप वगैरह सब आज इसको भी पैक कर दूंगी। और ये हाँ, ये वाला चूल्हा ना हमने जैसे अपना वाला चूल्हा जो था गैस चूल्हा वो पैक करके भेज दिया बॉक्स में, तो ये एक भैया से ऐसे काम चलाने के लिए एक दो दिन के लिए ले लिया है। और और डिब्बे भी सारे चले गए थे, देखिए डिब्बे भी ज़्यादा नहीं है, जो भी है ज़्यादा फेंकने वेंकने वाले हैं, डिब्बे भी सारे पैक कर दिए। उस ड्रम में काफ़ी सारा सामान आ गया मेरा, जो ड्रम था पानी वाला। और अभी बच्चे खेल रहे हैं बाहर। रहे हो क्या खेल रहे हो? हाय हेलो, फ्रेंड्स के साथ खेलने लगे हुए हैं। इनको भी पता है कि एक दो दिन में हम जाने वाले हैं, तो फिर इनको इनके फ्रेंड दोबारा नहीं मिलेंगे। तो चलिए फटाफट से कर लेती हूँ काम। और पैकिंग का तो ऐसा हो जा रहा है कि कितना भी कर लीजिए, लेकिन जाऊंगी मैं तब तक घर खाली नहीं हो पाएगा। पूजा देखिए, मेरी पूजा भी मैंने इसलिए नहीं पैक की क्योंकि कल तो मेरा सोमवार का भी फास्ट रहता है, एकादशी का भी होगा, और फिर बिना पूजा किए दो दिन कैसे निकलेंगे, बहुत अजीब लगेगा इस वजह से।
तो देखिए यहाँ पे रखे थे जो मेरे पास चाउमीन वाले थोड़े से नूडल्स बचे हुए, तो मैंने सोचा कि चाउमीन बना देती हूँ। तो यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्ची और पत्ता गोभी बाई चांस ये सारी चीज़ें भी मेरे पास घर पे रखी थी, तो मैंने सोचा चलिए यूज़ कर लेते हैं, बना लेते हैं। एक एक सामान थोड़ा थोड़ा ख़त्म कर देती हूँ जो थोड़ा बहुत पड़ा है, नहीं तो फिर सारा यहाँ से लेके जाना पड़ेगा। और देखिए जब हम आते हैं तो कभी कोई सोचता नहीं है ना इस तरीके से, मतलब जब नए घर में हम आते हैं तो कितने अच्छे तरीके से सजाते हैं, चलो यहाँ से ऐसे कर लेते हैं, वहाँ से ऐसे कर लेते हैं। और कभी उस टाइम पे कभी नहीं सोचते हैं कि एकदम से फिर ये हमारा आशियाना ऐसे बिखर जाएगा, ऐसे हमें छोड़ के जाना पड़ेगा। ये चीज़ें माइंड में बिल्कुल नहीं आती हैं उस टाइम पे। लेकिन जब जाना है, जब जाते टाइम ये सारी चीज़ें मतलब फेस करते हैं तो बहुत बुरा लगता है इस घर में।
काफ़ी टाइम गुजारा है मैंने, मुझे एक अपनापन जैसा फील होता है इस घर से। पर क्या कर सकते हैं? तो कोई नहीं, जो मेरे मन में बातें थी मैंने आपसे बोल दिया। तो यहाँ पे जो नूडल्स थे जो वो पक चुके हैं और मेरे पास चलने वगैरह नहीं है, आपको पता है मैंने ज़्यादातर बर्तन अपने सारे भेज दिए हैं। तो मैंने ऐसे ही जुगाड़ू काम चला लिया, बस इसी तरीके से उनको पानी उनका सारा निकाल लिया है और ये देखिए एकदम से खिले खिले हो गए। ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें हों तभी हो पाएँगे। तो ये देखिए यहाँ पे सारी सब्ज़ियाँ कट गई और नूडल्स भी तैयार हो गई हैं। ये चाय ये उबल के और यहाँ पे फिर मैं पहले तो सोच रही थी बना लेती हूँ, लेकिन अभी इनको आने में थोड़ा सा टाइम है और ये चीज़ें ना गरम गरम खाने में अच्छी लगती हैं। तो मैंने सोचा जब तक ये आते हैं, जब तक मैं जो थोड़ी बहुत और पैकिंग का तो आप सभी को पता है, आप सब जानते हैं कि जब तक घर से आप नहीं निकलोगे तब तक काम ख़त्म नहीं होगा, ये सारे चलते ही रहते हैं। तो कुछ वही पैकिंग का कर लेती हूँ क्योंकि ये इंडक्शन मेरा बिल्कुल भी यूज में नहीं आ रहा है। और देखिए यहाँ पे ना आज बच में बच गई, वो बच के आ गई, थोड़ा सा मेरी कमर में दर्द हो भी गया, झटका जैसा लग गया उतरने में वहाँ से। और यहाँ पर मैं लेके बैठ गई हूँ इंडक्शन को खोलने के लिए। आप लोग सोचोगे क्या कारीगरी कर रही है मिस्त्रीगिरी। तो इसमें ना देखिए कॉकरोच घुस जाते हैं और अभी साथ में सामान के साथ हम लेके जाएँगे, वो घर तक पहुँच जाएँगे, बताइए। तो मैं उन्हीं को बस इसमें से निकालूँगी। यहाँ पे देखिए आपको लाइव प्रूफ मैं आज दिखा रही हूँ और देखिए इस तरीके से इसमें कितने सारे कॉकरोच घुस जाते हैं। बहुत सच में ये चीज़ मुझे बहुत बुरी लगती है, पर क्या करूँ, यहाँ इतने कॉकरोच होते हैं। घर पे मैंने कभी कॉकरोच नहीं देखे, हमारे वहाँ कभी कॉकरोच नहीं होते, मैंने यहीं आके देखे हैं। और इसीलिए मैं साथ में हिट लेके बैठी थी कि जैसे ये निकलेंगे वैसे ही मैं सारा इनको <laughs> मार दूँगी, क्योंकि पूरे घर में फिर पैकिंग वगैरह कर रखी है, बैग वगैरह में जाके घुसते इस वजह से, और नहीं तो वैसे मैं कुछ भी नहीं मारती हूँ, लेकिन इन कॉकरोचों ने मुझे इतना परेशान कर दिया। तो यहाँ पे देखिए फिर ये आ गए थे, तो अभी फिर ये इसको कस देंगे जब तक मैं अपना फिर यहाँ चाउमीन रेडी कर लेती हूँ। और वैसे खोलना कसना ऐसी चीज़ें मैं भी कर लेती हूँ, मुझे मतलब कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है करने में, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कुछ कुछ मैं जानती हूँ। तो बस यहाँ पे मैंने डाल दी थी हरी मिर्ची और कटा हुआ प्याज, और थोड़ा थोड़ा ना मैंने स्पीड में कर दिया है वीडियो को, लेकिन इनको थोड़ी थोड़ी देर बाद डालना है। पहले प्याज को पका के फिर थोड़ा सा शिमला मिर्ची, फिर पत्ता गोभी, और जब नमक डाल दिया और ये बस अच्छे से हो गई हैं तो इनमें बस चिल्ली सॉस डाल दिया है। और अच्छे से नहीं पकाना, थोड़ा सा क्रंची रखना है इनको। और विनेगर डाल दिया है और ये देखिए अब ये पक गया है। तो फटाफट से हम पहले अपनी चाउमीन रेडी कर लेते हैं। और सच में ना इस तरीके से पहले भी मैंने अभी कुछ टाइम पहले आपके साथ शेयर की थी, उसी में से बची हुई रखी हैं, लेकिन अभी फिर मैंने आज भी इनको बना लिया। और गाजर भी मेरे पास रखी थी, लेकिन मुझे गाजर उतना पसंद नहीं लगता है। और ये देखिए कितना पूरा एक जो मेरी बड़ी वाली था प्लेट है वो भर के हो गई और बस लास्ट टाइम डाल दिया सॉस। तो आप लोग भी खा लीजिए चाउमीन फटाफट से गर्मा गर्म।
चाउमीन बहुत अच्छी बनी थी, चाउमीन खा लिया है। और बस अभी बच्चों के लिए बनाऊँगी खाना और ये खाएँगे एक दो रोटी, तो बस इनके लिए, मैं अपने लिए नहीं बना रही। मेरा पेट फुल हो रहा है एकदम से, बहुत ज़्यादा भर रहा है।
और टाइम हो चुका है, सवा बज चुके हैं और ये गए हैं देवू के बाल कटिंग करवाने के लिए, फिर आने के बाद उसको मैं नहलाऊँगी। और सोच रही हूँ ये कंबल वगैरह इसकी पैकिंग कर दें और जो थोड़ी बहुत बची है उसकी कर लेते हैं आज, फिर कल कल ही का टाइम है, उसके बाद तो टाइम है ही नहीं आजकल का मतलब बस। तो चलिए कर लेते हैं काम को।
तो यहाँ पर अभी थोड़ा सा जो यहाँ इस अलमारी के ऊपर जो रोज़मर्रा की ज़रूरत वाली चीज़ें होती हैं वो पड़ी हैं, जो कि कुछ चीज़ें मुझे पर्स में डालनी है और जैसे कार्ड वगैरह हैं हमारे तो मैं वो पर्स में ही रखती हूँ और चाबियाँ हैं जो कि वो पार्सल में सामान हमने भेजा है, उसकी बॉक्स वगैरह की चाबियाँ हैं तो उनको मुझे ध्यान से डालना पड़ेगा क्योंकि अगर खो जाएँगी तो जितने भी लॉक लगा हुआ है वो सारे फिर तोड़ने पड़ेंगे इस वजह से। तो बस मैं ढूंढ ढूंढ के यहाँ इकट्ठा करके सामान रखती जा रही हूँ।
हैं?
ये कहाँ जम गो पूरा?
कपड़ा तो पहुँच दूँगी और।
गीले तो पहुँचते ना।
ठीक है, ये फ्रूटी किसकी है?
मेरी
मेरी।
देवू इधर आ। कैसी कटिंग हो गई?
अरे राम मेरी रोटी।
अच्छी कटिंग हो गई देवू। फ्रूटी पीनी है क्या?
मैंने तो उधर ही पी ली थी।
नहीं है।
पी के आ गई क्या ये? चल तो फटाफट नहा ले। चल जल्दी, ढाई बज गया, फिर खाना बनाना जल्दी नहा ले।
हाँ मन तो नहीं कर रहा तेरा?
नहीं
मन तो नहीं कर रहा?
मैं बाद में नहाऊँगी।
ये तो बाद में नहाएगी।
तेरा मन तो नहीं कर रहा? पी ले थोड़ी सी जी के मज़े।
नहीं।
चल फट
है ना? हैं?
तो फिर ये लोगों ने आके खाना वाना खा लिया था, देव को ला दिया था। फिर हो रहा है अभी ये बज रहे हैं शाम के चार और यहाँ बाज़ार बना रही हूँ मैं चाय क्योंकि इनको शाम को अभी थोड़ी देर में जाना है। और लेट से तो थोड़ा आए ही थे, लेकिन अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह में कागज़ कार्रवाई में घूम रहे हैं क्योंकि यहाँ से निकलना है इस वजह से। तो यहाँ पर बच्चों के लिए दूध भी गर्म कर लिया साथ के साथ और हमारी चाय भी बन जाएगी हम लोगों की। तो क्योंकि अभी थोड़ा सा ऐसे हो जा रहा है, मैं दूध पहले से गर्म करके नहीं रख रही हूँ क्योंकि बर्तन मेरे ज़्यादातर घर जा चुके हैं इस वजह से। तो ये देखिए यहाँ पे बन जाएगी मेरी चाय भी और बच्चे दूध पी लेंगे और अभी थोड़ा सा ऐसा ही हो जा रहा है, थोड़ा सा काम मतलब सारा थोड़ा थोड़ा करके साथ के साथ मुझे करना पड़ रहा है। क्योंकि अभी एक ही दिन तो बस बीच में बचा है और ये देखिए ये है मेरे सारे बर्तन जो मैंने रखे हैं और इसके बाद सारे भेज दिए हैं और ये बन गई हमारी चाय। और इसके बाद सीधी मैं मिल रही हूँ आपको शाम को, अभी बज रहा है शाम का साढ़े सात और यहाँ पे थोड़े से बना ले रही हूँ मैं इसको, या नमकीन चावल बोल लो या पुलाव बोल लो, मटर वटर डाल के, क्योंकि थोड़े से मेरे पास ना बासमती चावल पड़े थे तो मैं सारी चीज़ों को ठिकाने लगा देती हूँ, नहीं तो फिर सारी चीज़ें ढो ढो के ले जाओ, रास्ते में सामान ले जाना वैसे ही बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ पर देखिए वही सिंपल ही तरीका है, आप लोग भी इसी तरीके से बनाते होंगे, इसमें कोई अलग कुछ नहीं है, क्योंकि वैसे तो मैं ज़्यादातर आप सभी को पता है कुकर में बनाती हूँ, लेकिन कुकर भी मैंने भेज दिया है तो कढ़ाई में बना रही हूँ यहाँ पे। और मसाले इस तरीके से मैंने दोनों में निकाल के रख लिए थे, डिब्बे सारे भेज दिए थे और इन दोनों को मैंने ढक के रख दिया था। तो यहाँ पर ज़रूरत के हिसाब से फिर मैंने पानी डाल दिया और इनको खुले पकने दूँगी और जब तक हमारे ये पकेंगे जब तक मैं थोड़ा सा कुछ अपना काम कर लूँगी। पहले तो ये जो भी बर्तन है दो चार इनको धो देती हूँ, क्योंकि बर्तन है नहीं, फिर ज़रूरत पड़ती है तो इस वजह से ये एक कढ़ाई है और एक कढ़ाई ये है जिसमें चावल बन रहे हैं और बाकी का छोटा मोटा बर्तन है और कुछ नहीं, ज़्यादातर भेज ही दिए। फिर भी ये काफ़ी सारा सामान बच जाएगा हमारा साथ में जाने के लिए। तो यहाँ आ गई हूँ मैं अपने उसमें जो अलमीरा थी उसमें कपड़ों की सेटिंग करने। कपड़ों की सेटिंग क्या, मेरा पता नहीं क्यों मन नहीं होता है किसी भी चीज़ को इतना जल्दी फेंकने का। तो ये सारे कपड़े वो हैं, या तो बच्चों के छोटे हो गए हैं या फिर ये मतलब पुराने फट गए या मतलब सब जो बिना यूज़ वाले हैं। तब से मैंने ये फेंके नहीं थे, छांट के तो मैंने उसी टाइम रख दिए थे, लेकिन अभी तो मुझे इनको फिर देना पड़ेगा क्योंकि कल ही का दिन बाकी है बस, तो कल कचरा वाला आएगा तो उनको दे दूँगी। तो बस यहाँ पे सारे कपड़े मैंने निकाल लिए हैं और ये देखिए हमारे बन के तैयार हो गए हैं चावल। तो मिलती हूँ नेक्स्ट एक अच्छे से वीडियो ब्लॉग के साथ में। अगर ये वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching, bye bye, take.